हेलो, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा 8 विषय गणित अध्याय 9 बीजी व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ के सवालों को हल करना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक 1, निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए। तो हमको देखिए यहाँ पर बीजी व्यंजक दिए हुए हैं, इनका हमको योग ज्ञात करना है। तो चलें सबसे पहले हम पहले नंबर के प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न क्या दिया है उसको लिखते हैं यहाँ पर, A B minus B C, ये पहले पद को हम लिख लिए। अब हम दूसरे पद को लिखेंगे। ध्यान रखना है आपको, समान राशि वाले पदों को समान राशि वाले पदों के नीचे ही आपको लिखना है। तो देखिए बी सी वाला पद है तो आपको बी सी वाले पद को बी सी के नीचे लिखेंगे। फिर इसके बाद कितना है माइनस में सी ए, तो सी ए राशि का पद अभी नहीं है इसलिए इसको हम आगे लिख देंगे माइनस में सी ए। फिर इसके बाद देखिए तीसरे पद में क्या दिया है सी ए, तो सी ए को आप इसके सी ए के नीचे लिख लेंगे। फिर कितना है माइनस में ए बी, तो माइनस ए बी को आप ए बी वाले पद के नीचे इस प्रकार से लिख लेंगे माइनस ए बी। अब हमको इसका क्या ज्ञात करना है, योग ज्ञात करना है। तो चलें योग ज्ञात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए ये धन में ए बी है और ये ऋण में ए बी है, तो धन ए बी में से ऋण एक ए बी घट जाएगा तो आपको यहाँ पे जीरो प्राप्त होगा। यहाँ पे भी देखिए ऋण बी सी में से धन बी सी घट जाएगा तो आपको कितना प्राप्त होगा, यहाँ पर भी जीरो प्राप्त होगा। यहाँ पे देखिए ऋण में सी ए है और धन में सी ए है, ये दोनों एक दूसरे से घट जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको जीरो प्राप्त होगा। तो इस तरह से आपको इनका जोड़ ज्ञात करना है। अब आ जाते हैं बी नंबर के प्रश्न में। तो बी नंबर के प्रश्न को यहाँ पर लिख लेते हैं। बी नंबर का प्रश्न क्या दिया है हमको उसको लिखेंगे। तो इस प्रकार से हम बी के पहले पद को इसको लिख लिए। अब हमको दूसरे पद को लिखते समय सावधानी बरतना है। पहले देखिए यहाँ पर पी की घात दो और क्यू की घात दो वाला पद है, इसलिए हम पहले इस पद को हम पहले लिखेंगे। ये किस में है, ऋण में तीन पी की घात दो और क्यू की घात दो। फिर इसके बाद पी क्यू वाला पद, मतलब आपको फिर इसके बाद ये पी क्यू वाला पद लिखना है। तो यहाँ पर लिखेंगे धन में कितना है सात पी क्यू। फिर इसके बाद आपको इसको लिखना है बिना पी क्यू वाला पद, धन में कितना है पाँच है। अब हमको क्या करना है, इन दोनों का जोड़ ज्ञात करना है। धन में दो ठो पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर है और ऋण में तीन ठो पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर है, तो ऋण वाली संख्या बड़ी है तो ऋण में उत्तर आएगा। और तीन ठो पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर में से दो ठो पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर कम हो गया तो बचेगा एक ठो पी स्क्वायर और क्यू का स्क्वायर।
फिर यहाँ पे देखिए धन में सात ठो पी क्यू है और ऋण में तीन ठो पी क्यू है। धन वाला पद बड़ा है तो धन में आएगा। अब सात ठो पी क्यू में से तीन ठो पी क्यू कम हो गया तो हमारे पास कितना बचेगा, चार ठो पी क्यू बचेगा। फिर यहाँ पे आ जाते हैं, अब ये दोनों धन में हैं और समान चिन्ह जुड़ जाते हैं तो पाँच और चार जुड़ के कितना हो जाएगा, नौ। तो इस प्रकार से ये आ गया हमारा उत्तर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक दो, निम्नलिखित एक पदी युग्मों का गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो चले ए नंबर के प्रश्न में हम पहले आ जाते हैं और ए नंबर के प्रश्न में देखिए हमको थ्री पी का गुणा करना है और थ्री पी का गुणा आपको किसके साथ करना है, ऋण सात पी क्यू के साथ। तो इसको कोष्टक में लिख लेंगे ऋण सात पी और ये क्यू इस प्रकार। अब जब आप इनका गुणा करेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि चर राशियों का चर राशियों के साथ गुणा होता है और अचर राशियों का अचर राशियों के साथ गुणा होता है। तो देखिए तीन का गुणा आपके सात के साथ होगा तो इसको इस प्रकार से लिखेंगे तीन गुणे ऋण में सात। फिर इसके बाद आपका p का गुणा p के साथ होगा, समान राशि वाले के साथ p गुणे p। फिर इसके बाद q इसके पास है पर इसके पास नहीं है तो ये ऐसे ही गुणा के रूप में लिखा रहेगा। अब इनका गुणा कर लेते हैं तो देखिए ऋण धन का गुणा ऋण हो जाएगा और सात त्रिक इक्कीस इस प्रकार से प्राप्त होगा। फिर p और p का गुणा करेंगे तो ध्यान रखना है आपको, जब आप चर राशियों का गुणा करते हैं तो इनका कोई टेबल तो होता नहीं है। इनमें क्या होता है गुणा करने पर इनके घातें आपस में जुड़ जाती हैं। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पे लिखा है एक्स स्क्वायर गुणे एक्स का क्यूब। अब यदि हम इन दोनों राशियों का गुणा करेंगे तो इनके घातांक क्या होंगे, आपस में जुड़ जाएंगे। तो गुणा करने पर आपको तीन और दो जुड़ के कितना प्राप्त हो जाएगा, पाँच। तो इस तरह से x की घात पाँच प्राप्त हो जाएगा। तो उसी प्रकार हम इसका गुणा करेंगे, जब p और p का गुणा करेंगे, यहाँ पे कोई घात नहीं है तो घात कितनी होगी, एक होगी। तो एक और एक घात हो जाएगी जुड़ के दो घात। Q अकेले है तो इसका किसी के साथ गुणा नहीं होगा। तो ये आ गया हमारा उत्तर। अब इसके बाद बी नंबर के प्रश्न को हल कर लेते हैं। तो देखिए बी नंबर में हमको कितना दिया है, हमको चार एक्स का गुणा करना है नौ एक्स वाई के साथ। तो यहाँ पर हम चार का गुणा किसके साथ करेंगे, नौ के साथ करेंगे। तो ये हो जाएगा चार गुणे नौ। फिर इसके बाद एक्स का गुणा एक्स के साथ होगा तो यहाँ पे लिख लेंगे एक्स गुणे एक्स, और वाई वाला पद इसके पास है पर इसके पास नहीं है तो इसको अकेले लिखे रहेंगे।
अब चलिए इनका गुणा कर लेते हैं। नौ का गुणा जब आप चार के साथ करेंगे तो नौ चौको छत्तीस ये प्राप्त होगा। फिर एक्स का गुणा आप एक्स में करेंगे तो कोई घात नहीं है तो एक घात एक घात जुड़ के हो जाएगी एक्स की घात दो और ये वाला वाई वाला पद ये ऐसे लिख लेंगे। तो इस प्रकार से इसका ये क्या आ गया, आंसर आ गया। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक तीन, गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए चार एक्स और तीन एक्स धन सात एक्स वाई, इन दोनों का हमको गुणनफल ज्ञात करना है। तो चलें ए नंबर के प्रश्न को पहले हम हल कर लेते हैं। सवाल क्या है उसको लिख लेंगे। चार एक्स का हमको गुणा करना है किसके साथ, तीन एक्स धन सात एक्स वाई, इसके साथ हमको गुणा करना है। तो चलें गुणा कर देते हैं। पहले हम इस चार एक्स का गुणा इस तीन एक्स के साथ करेंगे। तो इस प्रकार से आपको लिख लेना है चार एक्स गुणे तीन एक्स, फिर इसका बाद ये बीच का धन का चिन्ह। अब आपको इस चार एक्स का गुणा इस सात एक्स वाई के साथ करना है तो आप लिख लेंगे चार एक्स गुणे सात एक्स वाई। तो इस प्रकार से पहले आप गुणा के रूप में लिख लेंगे। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, गुणा करना है। तो देखिए चार का गुणा आप तीन में करेंगे तो ये हो जाएगा चार तिहाई बारह। फिर आप एक्स का गुणा एक्स में करेंगे तो एक घात और एक घात जुड़ के हो जाएगी एक्स की घात दो। फिर इसके बाद आ जाते हैं अगले पद में। अब इन दोनों का आपको गुणा करना है तो सात का गुणा आप चार में करेंगे तो सात चौको अट्ठाईस। फिर एक्स का गुणा एक्स में करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स का स्क्वायर। फिर यहाँ पे देखिए वाई वाला पद है, यहाँ पे वाई वाला पद नहीं है तो वाई वाले पद का गुणा नहीं होगा, इसको ऐसे ही हम पीछे लिख देंगे। तो इस प्रकार से हमको बारह एक्स की घात दो और अट्ठाईस एक्स की घात दो वाई ये क्या प्राप्त हो गया उत्तर। अब आ जाते हैं बी नंबर के भाग में। तो देखिए बी नंबर में हमको क्या करना है, पाँच एक्स वाई का एक्स धन सात वाई की घात दो में गुणा करना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहला काम क्या करते हैं, सवाल को लिख लेते हैं। यहाँ पर हमको क्या करना है, पाँच एक्स वाई का गुणा करना है एक्स धन सात वाई की घात दो के साथ। तो ये गुणा के रूप में लिख लिए। अब पहले आपको क्या करना है, इस पाँच एक्स वाई का गुणा इस एक्स के साथ करना है। तो यहाँ पर लिख लेंगे आप पाँच एक्स वाई का गुणा हमको एक्स के साथ करना है। फिर आपको क्या करना है, इस पाँच एक्स वाई का गुणा सात वाई की घात दो के साथ करना है। तो यहाँ पर लिख लेंगे पाँच एक्स वाई का गुणा हमको सात वाई की घात दो के साथ करना है।
अब इस प्रकार से गुणे के रूप में लिख लेने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए पाँच है, यहाँ पर कोई संख्या नहीं है तो एक माना जाएगा इसका गुणांक। तो एक का गुणा पाँच में होगा तो पाँच एक कम पाँच। फिर आप x का गुणा x में करेंगे तो x की घात दो हो जाएगी। Y वाला पद यहाँ है पर यहाँ नहीं है, इसलिए इसका गुणा नहीं होगा, इसको ऐसे ही हम पीछे लिख देंगे। फिर यहाँ पर आ जाते हैं, देखिए पाँच का गुणा सात में करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस ये प्राप्त हो गया। फिर x का गुणा इसके साथ करेंगे तो यहाँ पे x नहीं है तो x का गुणा नहीं होगा, आपको इसको ऐसे ही लिख लेना है। फिर y का गुणा जब आप y के साथ करोगे तो देखिए यहाँ पे घात दो है और यहाँ पे घात एक है, तो y की घात जुड़ जाएगी तो दो और एक जुड़ के कितना हो जाएगी तीन। तो इस प्रकार से आपको पाँच एक्स की घात दो वाई धन पैंतीस एक्स वाई की घात तीन ये प्राप्त हो गया उत्तर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक चार, व्यंजकों को सरल कीजिए और निर्देशानुसार मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए पहले प्रश्न में हमको ये दिया हुआ है। अब इसमें हमको क्या करना है, हल करना है और x के स्थान पर एक रखकर मान प्राप्त करना है। तो चले हम पहले प्रश्न को हल करते हैं। तो यहाँ पर आपको पहला प्रश्न इस प्रकार से लिख लेना है। कितना दिया है, x इंटू एक्स ऋण तीन धन दो। अब चलें इसको हमको क्या करना है, हल करना है। तो इसको हल करने के लिए पहले हम x का गुणा इसके अंदर करेंगे। तो देखिए x का गुणा आप x में करोगे तो हो जाएगा x की घात दो। फिर इसके बाद आपको x का गुणा तीन में करना है तो कितना हो जाएगा तीन एक्स, और ये धन में कितना है आपके पास दो है। अब इसको हल करने के लिए हमको मान क्या दिया है, x बराबर एक के लिए आपको इसका मान ज्ञात करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे x बराबर एक के लिए। अब इसमें आपको जहाँ जहाँ x दिखाई देता है वहाँ पर आप x के स्थान पर x का मान एक रख दीजिए। तो यहाँ x के स्थान पर आप एक रखेंगे और घात में दो, फिर इसके बाद तीन। अब ये x के स्थान पर भी आपको कितना रखना है एक, और ये धन में कितना दिया है आपको दो दिया है। फिर आगे चलते हैं, एक का गुणा आप दो बार करेंगे तो एक एक कम एक, फिर तीन का गुणा आप एक बार करेंगे तो तीन एक कम तीन, फिर ये धन में कितना है दो है। फिर आपको क्या काम करना है, धन धन वाली संख्याओं को पहले जोड़ लेना है। तो धन में दो है और धन में एक, तो कितना हो गया जुड़ के धन में तीन, और ये ऋण वाला तीन है। अब देखिए धन में तीन है और ऋण में तीन है, तीन में से आप तीन को घटा देंगे तो आपको कितना प्राप्त हो जाएगा उत्तर जीरो। अब आ जाते हैं दूसरे भाग में।
तो अब हम दूसरे प्रश्न को हल करते हैं। इस प्रकार से इसको लिख लिए हैं। पहले हमको इसका क्या करना है, गुणा करना है। तो चलिए गुणा कर लेते हैं। पहले हम इस तीन वाई का गुणा इस दो वाई के साथ करेंगे। तो तीन का गुणा आप दो में करेंगे तो तीन दूनी छः। फिर आप y का गुणा y के साथ करेंगे तो आपको y की घात दो प्राप्त होगी। फिर आगे चलें, ये ऋण में है और इसके आगे कोई चिन्ह नहीं तो धन कहलाएगा। धन ऋण का गुणा क्या हो जाएगा, ऋण। अब देखिए सात का गुणा तीन में होगा तो सात त्रिक इक्कीस। अब इसके पास y नहीं है, इसके पास y है तो y का गुणा नहीं होगा, इस y को आपको पीछे लिख देना है। अब आ जाते हैं इस पद में, तो यहाँ पर देखिए ये ऋण चिन्ह है तो ऋण और धन का गुणा क्या हो जाएगा, ऋण। फिर आप तीन का गुणा y में करेंगे तो आपको कितना प्राप्त होगा, तीन वाई। फिर ऋण और ऋण का गुणा क्या हो जाएगा, धन। फिर तीन का गुणा आप चार में करेंगे तो तीन चौके बारह प्राप्त होगा। फिर ये ऋण में कितना है, तिरसठ है। तो इस तरह से हम इनका क्या कर लिए, गुणा कर लिए। अब गुणा कर लेने के बाद आपको क्या काम करना है, समान राशि वाले पद या समान घात वाले पदों को आपको आपस में जोड़ घटाना करना है। तो y की घात दो वाला पद ये अकेले है तो आपको इसको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे देखिए ऋण में इक्कीस ठो वाई है और ये ऋण में तीन ठो वाई है, दोनों ऋण ऋण में ही है और समान चिन्ह जुड़ जाते हैं। तो इक्कीस वाई में तीन वाई और जुड़ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, ऋण में चौबीस वाई। फिर यहाँ पे देखिए ऋण में तिरसठ है और ये धन में कितना है, बारह है। ऋण वाला पद हमारा बड़ा है तो ऋण में उत्तर आएगा। अब तिरसठ में से हम बारह को घटा देंगे तो तीन में से दो घटेगा तो कितना बचेगा, एक, और छः में से एक घटेगा तो कितना बचेगा, पाँच। तो इस प्रकार से हमको ये गुणनफल प्राप्त हो गया। अब देखिए इसके लिए हमको y का मान कितना दिया हुआ है, ऋण दो। इसका मतलब अब हमको इसमें हर जगह पर y के स्थान पर ऋण दो रखना है। तो चलिए रख लेते हैं y बराबर ऋण दो के लिए। तो आपको यहाँ पर y के स्थान पर ऋण दो रखना है। तो चलिए रख देते हैं। ये छः हो गया और y के स्थान पर ऋण दो और इसमें घात दो लगा है तो घात दो लगा देंगे। फिर ये हो गया चौबीस। फिर यहाँ पे देखिए y लिखा है, y के स्थान पर हमको ऋण दो रखना है। फिर ये कितना है ऋण में इक्यावन। तो ये इस प्रकार से हम लिख लेंगे। अब चलिए इसको हल कर लेते हैं। ये हो गया छः। फिर देखिए ऋण का गुणा आप दो बार करेंगे तो धन आएगा और दो का गुणा आप दो बार करेंगे तो दो दूनी चार। तो इस प्रकार से हमको यहाँ पर चार प्राप्त हो गया। फिर देखिए ऋण और ऋण का गुणा क्या हो जाएगा, धन। चौबीस का गुणा हम दो में करेंगे तो दो चौके आठ और दो दूना चार। तो इस प्रकार से हमको अड़तालीस प्राप्त हो गया। फिर ऋण में कितना है हमारे पास, इक्यावन। तो ये इसको लिख लिए।
अब इसको और आगे हल कर लेते हैं। छः का गुणा आप चार में करेंगे तो छः चौको चौबीस प्राप्त हो गया। यहाँ पे धन में कितना है, अड़तालीस है और ऋण में इक्यावन। अब आपको क्या काम करना है, इन दोनों धन वाली संख्याओं को जोड़ लेना है। तो जब आप चौबीस और अड़तालीस दोनों को जोड़ेंगे तो आपको कितना प्राप्त हो जाएगा, बहत्तर प्राप्त हो जाएगा और ऋण में कितना है, इक्यावन है। फिर हम क्या करेंगे, इस बहत्तर में से इक्यावन को घटा देंगे तो हमको कितना प्राप्त होगा, इक्कीस प्राप्त होगा। तो ये आ गया हमारा उत्तर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक पाँच, बीजी व्यंजकों का योग ज्ञात कीजिए। तो हमको ये इस तरह से दो बीजी व्यंजक दिए हुए हैं, इन दोनों का हमको योग ज्ञात करना है, जोड़ ज्ञात करना है। तो चलिए ज्ञात कर लेते हैं। पहले हम इस पद को लिख लेते हैं, तीन एक्स की घात दो वाई की घात दो धन पाँच एक्स वाई धन सात। फिर इसके बाद दूसरे पद को लिख लेते हैं, कितना दिया है, सात एक्स की घात दो वाई की घात दो ऋण में कितना है, नौ एक्स वाई और धन में आठ। अब हमको क्या करना है, इन दोनों का योगफल ज्ञात करना है। तो योगफल ज्ञात करते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए ये तीन ठो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है और ये सात ठो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, तो दोनों जुड़ जाएंगे तो हो जाएंगे दस ठो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। ठीक है, तो जोड़ में हम ये देख रहे हैं कि जो इनके गुणांक होते हैं ये जुड़ जाते हैं और घातों में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अब देखिए इन दोनों में धन में पाँच ठो एक्स वाई है और ऋण में नौ ठो एक्स वाई है। ऋण वाला पद हमारा बड़ा है इसलिए ऋण में उत्तर प्राप्त होगा। नौ एक्स वाई में से पाँच एक्स वाई कम हो जाएंगे तो हमारे पास बचेगा चार एक्स वाई। फिर आ जाते हैं यहाँ पर देखें, धन में सात है और धन में आठ है, दोनों समान चिन्ह है और समान चिन्ह जुड़ जाते हैं तो सात और आठ को जोड़ देंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा हमको पंद्रह। तो ये आ गया उत्तर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक पाँच का ब, हमको ये बीजी व्यंजक दिए हुए हैं और यहाँ पर आपको क्या काम करना है, पहले बीजी व्यंजक से दूसरे बीजी व्यंजक को घटाना है। तो चलिए इन दोनों को लिख लेते हैं। तो इस प्रकार से हम इन दोनों बीजी व्यंजक को लिख लिए। अब देखिए आपको पहले बीजी व्यंजक से दूसरे बीजी व्यंजक को घटाना है। तो जब पहले व्यंजक से हम दूसरे व्यंजक को घटाएंगे तो दूसरे व्यंजक के सभी चिन्ह घटाने पर बदल जाते हैं। जैसे ये धन में है तो ये हमारा ऋण में हो जाएगा, ये धन में है तो ऋण में हो जाएगा, ये ऋण में है तो धन में हो जाएगा और ये धन वाला ऋण में हो जाएगा। अब इसके पुराने चिन्हों से हमको कोई मतलब नहीं है।
अब देखिए धन में तेरह ठो ए है और ऋण में पाँच ठो ए, तो तेरह ए में से पाँच ठो ए घट गया तो आपके पास कितना बचेगा, आठ ए बचेगा। फिर यहाँ पर देखिए दोनों ऋण में हैं और समान चिन्ह जुड़ जाते हैं, तो चार ठो ए बी और सात ठो ए बी जुड़ के हो जाएगा कितना, ग्यारह ठो ए बी, ये हो गया। फिर यहाँ पर देखिए ये दोनों धन में हैं, फिर से समान चिन्ह जुड़ जाएंगे, सात ठो बी और धन में तीन ठो बी, तो सात बी और तीन बी जुड़ के क्या हो जाएगा, धन में दस ठो बी। फिर यहाँ पर देखिए धन में नौ है और ये ऋण में पंद्रह है, ऋण वाली संख्या बड़ी है तो ऋण में उत्तर आएगा। अब पंद्रह में से नौ कम हो जाएगा तो कितना बचेगा, छः। तो इस प्रकार से हमको ये क्या प्राप्त हो गया, उत्तर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक छः, सरल कीजिए। तो इस तरह से हमको ये प्रश्न दिया है, इस प्रश्न को हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो इस प्रश्न को लिखने के बाद अब आपको इसमें काम क्या करना है, तो देखिए पहले आपको इस ए स्क्वायर का इस पूरे के साथ आपको गुणा करना है। तो इस प्रकार से हम लिख लेंगे, ए स्क्वायर का हमको गुणा करना है बी स्क्वायर धन चार के साथ। फिर इसके बाद हमको क्या करना है, इस ऋण तीन का गुणा इस पूरे पद में करना है। तो यहाँ पर कर देंगे ऋण तीन का गुणा बी की घात दो धन चार के साथ। इस धन सात को आपको अभी कुछ नहीं करना है, इसको आपको ऐसे ही लिख देना है। फिर आप चलें गुणा करते हैं। तो देखिए ए स्क्वायर का गुणा बी स्क्वायर में करेंगे तो ये अलग अलग राशियां हैं, इनका गुणा नहीं होगा, ये सिर्फ आगे पीछे लिख जाएंगे इस प्रकार से ए स्क्वायर और बी का स्क्वायर। फिर धन, जब ए स्क्वायर का गुणा आप चार में करोगे तो ये चर राशि है और ये क्या है, अचर राशि, तो इन दोनों का गुणा नहीं होगा, ये आगे पीछे लिख जाएंगे तो फोर और ये ए का स्क्वायर इस प्रकार से प्राप्त हो जाएगा। फिर देखिए आप ऋण तीन का गुणा करते हैं पहले बी स्क्वायर में, तो ऋण और धन का गुणा क्या हो जाएगा, ऋण। तीन का गुणा हम इसमें करेंगे तो ये अलग अलग है, एक चर है एक अचर गुणा नहीं होगा तो आगे पीछे लिख देंगे तीन बी की घात दो। फिर ऋण और धन का गुणा ऋण, तीन का गुणा हम चार में करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन चौके बारह। फिर यहाँ पर देखिए ये धन सात को लिख लेंगे, इसमें किसी का गुणा नहीं होना है। अब इसके बाद क्या काम करेंगे हम, अगर एक राशि वाले कोई पद जुड़ घट रहे हैं, एक ही तरह वाले पद, तो उनको आप जोड़ घटा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ए की घात दो और बी की घात दो वाला पद गुणा के रूप में ये अकेले है, तो इसका किसी के साथ जोड़ घटाना नहीं होना है, तो इसको आपको ऐसे ही लिख लेना है। चार ए की घात दो, तो ए की घात दो बस वाला पद हो जिसमें ऐसा कोई पद नहीं है, तो आपको इसको भी लिख लेना है।
ये वाला पद भी अकेले है तो आपको इसको अकेले लिख लेना है। अब यहाँ पर देखिए बिना ए बी सी डी वाले पद में एक ऋण बारह है और एक धन में सात है, तो ऋण वाली संख्या बड़ी है तो ऋण में उत्तर आएगा। बारह में से सात आप कम कर देंगे तो कितना बचेगा, पाँच। तो इस प्रकार से ये क्या प्राप्त हो गया आपको उत्तर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक छः का ब, गुणनफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर हमको इन दोनों का गुणा करना है, तो पहले हम इसको लिख लेते हैं। लिख लेने के बाद अब हमको क्या करना है, बारी बारी से गुणा करना है। पहले हम इस पाँच का गुणा इस तीन धन एक्स पूरे में करेंगे, तो इस प्रकार से लिख लेंगे पाँच गुणे तीन धन एक्स। फिर इसका गुणा हो जाने के बाद आपको ऋण दो एक्स का गुणा इस पूरे के साथ करना है, तो यहाँ पर लिख लेंगे ऋण दो एक्स गुणे में तीन धन एक्स। तो इस प्रकार से हम गुणे के रूप में लिख लिए। अब इसके बाद आपको पाँच का गुणा पहले तीन के साथ करना है। आप चाहें तो पहले इस प्रकार अलग अलग से भी लिख सकते हैं। फिर पाँच का गुणा आपको एक्स के साथ करना है तो पाँच गुणे एक्स लिख लीजिए। फिर इसके बाद ऋण दो एक्स का गुणा आपको तीन के साथ करना है तो ऋण दो एक्स गुणे तीन इस प्रकार से लिख लेंगे। फिर ऋण दो एक्स का गुणा एक्स के साथ करना है तो ऋण दो एक्स गुणे एक्स इस प्रकार से हम गुणे के रूप को लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए पाँच का गुणा आप तीन में करेंगे तो पाँच तिहाई कितना प्राप्त होगा आपको, पंद्रह। फिर पाँच का गुणा आप एक्स में करेंगे तो आपको प्राप्त होगा पाँच एक्स। फिर ऋण तीन का गुणा दो में होगा तो छः और ये वाला ये एक्स। फिर यहाँ से देखिए दो और इसके पास कोई संख्या नहीं है तो एक माना जाएगा, तो दो एक कम दो हो गया। एक्स का गुणा एक्स में करेंगे तो एक्स की घात दो। तो इस प्रकार से ये गुणा हो गया। अब समान पदों को हमको जोड़ घटा लेना है। तो जैसे देखिए बिना एक्स वाला पद पंद्रह ये अकेले है। फिर यहाँ पे देखिए ऋण में छः एक्स है और धन में पाँच एक्स है, तो ऋण वाला पद हमारा बड़ा है तो यहाँ पर ऋण आएगा। छः एक्स में से पाँच एक्स घट जाएगा तो कितना बचेगा, एक ठो एक्स बचेगा। फिर दो एक्स की घात दो, घात दो वाला कोई पद नहीं है तो इसका किसी के साथ जोड़ घटाना नहीं होगा, इसको हमको वैसे ही लिख लेना है। तो इस प्रकार से हमको ये क्या प्राप्त हो गया, उत्तर प्राप्त हो गया। आप चाहें तो इसको ऐसा भी कर सकते हैं कि बड़ी घात वाले पद को आप पहले लिख लीजिए, ऋण दो एक्स की घात दो, फिर इसके बाद ऋण एक्स, फिर इसके बाद बिना एक्स वाला पद आप लिख लीजिए। तो इस प्रकार से ये क्या प्राप्त हो गया हमको उत्तर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक सात का अ नंबर, गुणा कीजिए। तो यहाँ पर देखिए हमको दिया हुआ है, इन दोनों का हमको आपस में क्या करना है, गुणा करना है। तो चलें सबसे पहला काम हम सवाल को लिख लेते हैं। ए धन तीन का गुणा करना है बी की घात दो ऋण तीन के साथ। तो चलें इसका गुणा करते हैं। गुणा करने के लिए हमको क्या काम करना होगा, पहले हम इस ए का गुणा इस पूरे में करेंगे तो इस प्रकार से लिख लेंगे ए गुणे बी की घात दो और ऋण में तीन। फिर ए का गुणा कर लेने के बाद आपको धन तीन का गुणा इस पूरे में करना है तो आप इस प्रकार से लिख लेंगे धन तीन गुणे बी की घात दो ऋण में तीन। तो इस प्रकार से गुणा में लिख लेने के बाद अब हम गुणा कर लेते हैं। तो ए का गुणा आपको बी स्क्वायर में करना है तो हो जाएगा ए बी का स्क्वायर। फिर इसके बाद ए का गुणा हमको तीन में करना है, ये हो जाएगा तीन ए, फिर धन तीन का गुणा बी स्क्वायर में करेंगे तो हो जाएगा तीन बी का स्क्वायर, फिर धन ऋण का गुणा ऋण, तीन का गुणा तीन में करेंगे तो तीन त्रिकाई नौ। आप चाहें तो इसमें क्या कर सकते हैं, बड़ी घात वाले पदों को पहले लिख लें, जैसे ये कितना है ए बी की घात दो, फिर धन में कितना है तीन बी की घात दो, फिर इस पद को लिख लीजिए ऋण में तीन ए और ऋण में नौ। तो ये क्या आ गया आपका उत्तर आ गया। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न क्रमांक सात का ब गुणा कीजिए। तो देखिए ये दोनों पदों का हमको आपस में क्या करना है, गुणा करना है। तो चले इसको हम लिख लेते हैं प्रश्न को। क्या दिया है हमको, ए धन तीन बी की घात दो और एक पद क्या दिया है दो ए ऋण में पाँच। अब इन दोनों पदों का हमको आपस में क्या करना है, गुणा करना है। तो चलें गुणा करते हैं। गुणा एक एक करके करना होगा। पहले हम इस ए का गुणा इस पूरे में करेंगे तो इस प्रकार से लिखेंगे ए गुणे दो ए ऋण में पाँच, फिर इसके बाद धन। अब आपको तीन बी की घात दो का गुणा इस पूरे में करना है तो लिख लेंगे तीन बी की घात दो का गुणा करना है दो ए ऋण पाँच के साथ। तो इस प्रकार से हम गुणा के रूप में लिख लिए। अब इनका गुणा कर लेते हैं। ए का गुणा आप दो ए में करेंगे तो ऐसे लिख लेंगे ए गुणे दो ए, फिर ऋण चिन्ह ये वाला लिखेंगे क्योंकि ऋण और धन का गुणा ऋण होगा। फिर ए का गुणा हम पाँच में करेंगे तो ए गुणे पाँच, फिर धन तीन बी की घात दो का गुणा दो ए में करेंगे तो लिख लेंगे तीन बी की घात दो गुणे में दो ए, फिर इसके बाद ऋण और धन का गुणा ऋण हो जाएगा। फिर हमको तीन बी की घात दो का गुणा पाँच के साथ करना है, यहाँ लिख लेंगे तीन बी की घात दो का गुणा करना है पाँच के साथ।
अब ये हम गुणा के रूप में लिख लिए हैं इनको। अब इनका हम गुणा कर लेते हैं। तो देखिए दो इसके पास है, यहाँ पे आगे कोई संख्या नहीं है गुणांक में तो एक होगा, दो एक कम दो। फिर आप ए का गुणा ए में करेंगे तो ए बी सी डी का जब गुणा होता है चर राशियों का तो इनका टेबल नहीं होता, इनकी घात की संख्या जुड़ जाती है। तो यहाँ ए की घात एक और यहाँ पे भी ए की घात कुछ नहीं है तो एक, एक और एक घात जुड़ के हो जाएगी ए की घात दो। फिर अब यहाँ पे आ जाते हैं, पाँच का गुणा ए में करेंगे तो क्या हो जाएगा पाँच ए धन। अब देखिए दो ए का गुणा तीन बी की घात दो में करना है तो पहले अंकों का गुणा हो जाएगा तीन दूनी छः। फिर देखिए ए का गुणा बी की घात दो के साथ नहीं होगा, इनको हम क्रम से लिख लेंगे ए और फिर इसके बाद बी की घात दो। फिर इसके बाद ऋण, अब इन दोनों का हमको गुणा करना है तो पाँच का गुणा तीन में होगा तो पाँच तिहाई पंद्रह, बी की घात दो इसके पास है पर बी वाला पद नहीं है इसके पास तो इसका गुणा नहीं होगा, इसको हम ऐसे लिख लेंगे बी की घात दो। तो ये आ गया आपका उत्तर। आप चाहें तो इसमें बड़े घात वाले पदों को पहले भी लिख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ, हमको ये समीकरण दिया हुआ है, इसको सरल करना है और x बराबर जीरो, x बराबर एक और x बराबर ऋण एक के लिए हमको इनका मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहला काम हमको जो ये दिया हुआ है इसको हम लिख लेते हैं। तो कितना दिया है चार एक्स, फिर कोष्टक में कितना है पाँच एक्स की घात दो, धन में तीन, फिर कोष्टक बंद, धन एक। तो हम ऐसा करेंगे, पहले इनका गुणा कर लेते हैं। तो देखिए चार एक्स का गुणा हम पहले इस पूरे में करेंगे, तो एक एक करके कर लेते हैं। पहले चार एक्स का गुणा पाँच एक्स की घात दो में करेंगे तो चार एक्स गुणे पाँच एक्स की घात दो, फिर धन चार एक्स का गुणा तीन में करना है तो चार एक्स गुणे तीन इस प्रकार से लिख लेंगे। धन एक में गुणा नहीं होना है। अब हमारे पास हमको कितना प्राप्त हो जाएगा, इन दोनों का गुणा करते हैं। पाँच का गुणा चार में करेंगे तो पाँच चौको बीस, एक्स की घात दो है और यहाँ पे एक्स की घात एक है तो घात दो और घात एक जुड़ के हो जाएगी एक्स की घात तीन। फिर यहाँ पर देखिए चार तिहाई बारह और ये वाला एक्स धन एक। तो इस तरह से हमको ये गुणनफल प्राप्त हो गया। अब हमको क्या करना है, एक बार x के स्थान पर जीरो रखना है, फिर एक बार x के स्थान पर एक रखना है, फिर x के स्थान पर एक बार ऋण एक रखना है और अलग-अलग मान प्राप्त करना है। तो चले आ नंबर, सबसे पहले हम x के स्थान पर जीरो रख देते हैं, तो इस प्रकार लिख लेंगे। तो हमको जो ये हल प्राप्त हुआ है, इस हल में हम x के स्थान पर कितना रख देंगे, शून्य रख देंगे। तो चलिए इसको रख देते हैं।
तो यहाँ पर देखिए कितना है बीस, हमको x के स्थान पर कितना रखना है शून्य, फिर ये घात में तीन हो गया। फिर इसके बाद ये बारह x के स्थान पर हम कितना रख देंगे शून्य धन एक। अब इसको हल करते हैं। शून्य का गुणा आप तीन बार करेंगे तो शून्य प्राप्त होगा, फिर शून्य का गुणा आप बीस में कर देंगे तो पूरी संख्या शून्य हो जाएगी। फिर यहाँ पर देखिए बारह का गुणा आप शून्य में करेंगे तो आपको शून्य प्राप्त होगा और धन में एक। तो इस तरह से आपको अंतिम उत्तर कितना प्राप्त हो जाएगा एक। अब इसके बाद ब नंबर में हमको क्या करना है, x के स्थान पर एक रखना है। ब x बराबर एक रखने पर अब हमको जो ये हल प्राप्त हुआ है, हमको यहाँ पर x के स्थान पर एक रखना है। तो चलिए रख देते हैं बीस x के स्थान पर एक की घात तीन, फिर धन ये हो गया बारह। अब हमको x के स्थान पर कितना रखना है एक, फिर इसके बाद धन में एक। फिर यहाँ पर देखिए ये हो गया बीस। अब आप जब एक का गुणा तीन बार करेंगे तो एक एक कम एक, एक एक कम एक, इस तरह से आपको एक ही प्राप्त होगा। फिर बारह का गुणा एक में करेंगे तो बारह एक कम बारह और धन में एक। अब यहाँ पर देखिए बीस का गुणा एक में करेंगे तो बीस एक कम बीस धन बारह धन एक। अब इन सभी संख्याओं को जोड़ देते हैं तो बीस बारह और एक को जोड़ेंगे तो हमको कितना प्राप्त होगा तैंतीस। तो ये आ गया हमारा उत्तर। अब आ जाते हैं सा नंबर में। अब देखिए सा नंबर में हमको क्या करना है, x बराबर ऋण एक रखना है। जो हमको ये हल प्राप्त हुआ है तो हम इस प्रकार से नीचे लिख लेते हैं सा x बराबर ऋण एक रखने पर। तो अब हमको x के स्थान पर कितना रखना है, ऋण एक रखना है। तो चलिए रख देते हैं। सबसे पहला काम ये हो गया बीस। अब हमको x के स्थान पर ऋण एक रखना है और ये घात तीन हो गया। फिर इसके बाद बारह है। अब x के स्थान पर फिर से हमको ऋण एक रखना है, धन एक। अब इसे हल कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऋण चिन्ह का गुणा जब आप तीन बार करेंगे तो ऋण प्राप्त होगा और एक का गुणा तीन बार करेंगे तो एक प्राप्त होगा और एक का गुणा बीस में करेंगे तो बीस एक कम बीस। तो इस प्रकार से ये हमको ऋण में बीस प्राप्त होगा। फिर ऋण धन का गुणा ऋण, बारह का गुणा एक में करेंगे तो बारह एक कम बारह धन में एक। अब इसके बाद देखिए ऋण में बीस है और ऋण में बारह, तो दोनों ऋण वाली संख्याओं को हम आपस में क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो हमको कितना प्राप्त हो जाएगा, ऋण में बत्तीस प्राप्त होगा और ये धन में कितना है, एक है। अब देखिए ऋण बत्तीस में से धन एक कम हो जाएगा तो हमको उत्तर कितना प्राप्त हो जाएगा, ऋण में इकतीस। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक नौ, सरल कीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमको ये दिया हुआ है, इनको हमको हल करके सरल करना है। तो चलिए इसको हल करते हैं। सबसे पहला काम हम इस सवाल को लिख लेते हैं। सवाल को लिख लेने के बाद अब हमको क्या करना है, पहले इनका इसके साथ गुणा करना है। तो अपन एक एक करके गुणा करेंगे। पहले हम ए का गुणा इस पूरे पद में करेंगे, तो इस प्रकार से लिख लेंगे ए गुणे दो ए ऋण में तीन बी और धन में सी। फिर इसके बाद हमको क्या करना है, इस धन बी का गुणा इस पूरे के साथ करना है। तो यहाँ पर लिख लेंगे धन बी का हम गुणा करेंगे दो ए ऋण तीन बी धन सी के साथ। अब इसके बाद हमको यहाँ पर चलना है। अब देखिए हमको यहाँ पर भी दो पद प्राप्त हैं और यहाँ पर एक पद है, तो अब इनका भी एक एक करके हमको गुणा करना है। तो पहले हम दो ए का गुणा सी के साथ करेंगे, फिर तीन बी का गुणा सी के साथ करेंगे। तो पहले हम ऋण और ये दो ए का गुणा सी के साथ करेंगे, दो ए का गुणा सी के साथ। फिर इसके बाद ऋण और धन का गुणा ये ऋण हो गया। अब हम तीन बी का गुणा करेंगे किसके साथ, सी के साथ। तो ये गुणा के रूप में लिख लिए। अब हम इनका गुणा करेंगे, तो ए का गुणा दो ए में करेंगे तो ये हो जाएगा दो ए की घात दो ऋण ए का गुणा हम तीन बी में करेंगे हो जाएगा तीन ए बी धन ए का गुणा सी में करेंगे तो क्या हो जाएगा ए सी धन बी का गुणा दो ए में करेंगे तो ये हो जाएगा दो ए बी फिर ऋण बी का गुणा हम तीन बी में करेंगे तो हो जाएगा तीन बी की घात दो, फिर इसके बाद धन बी का गुणा हम सी में करेंगे तो हो जाएगा कितना बी सी। अब यहाँ पर देखिए ऋण और ये धन, ऋण धन का गुणा ऋण, तो ए और सी का गुणा क्या हो जाएगा ए सी, तो ये हो गया दो ए सी। ऋण तीन बी का गुणा सी में करेंगे तो हमको प्राप्त होगा ऋण में तीन बी सी। इस प्रकार से गुणा कर लेने के बाद आपको देखना है कि यदि एक जैसे कोई पद हैं जुड़ घट रहे हों तो हम उसे जोड़ घटा सकते हैं। तो पहले हम बड़ी घात वाले पदों को लिख लेते हैं। तो ये धन में कितना है दो ए की घात दो, फिर घात दो वाला पद ये है तो इसको लिख लेते हैं ऋण में तीन बी की घात दो। अब यहाँ पर आप देखिए ध्यान से, ऋण में आपके पास तीन ए बी है और धन में आपके पास दो ठो ए बी है, तो ऋण तीन ए बी में से धन दो ए बी कम हो जाएगा तो हमारे पास बचेगा ऋण में एक ठो ए बी।
फिर यहाँ पर आप देखिए धन में एक ठो ए सी है और ऋण में दो ठो ए सी है, तो ऋण वाला पद बड़ा है तो ऋण में उत्तर आएगा। दो ठो ए सी में से एक ए सी कम हो जाएगा तो हमारे पास एक ठो ए सी बचेगा। फिर यहाँ पर देखिए ऋण में तीन ठो बी सी है और धन में एक ठो बी सी, ऋण वाला पद बड़ा है तो ऋण में आएगा। तीन बी सी में से एक बी सी कम हो गया तो यहाँ पे बचेगा दो ठो बी सी। तो इस प्रकार से हमको उत्तर प्राप्त हो गया। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक दस, गुणा कीजिए। तो अब देखिए हमको इनका गुणा करना है। तो सबसे पहले हम इस प्रश्न को लिख लेते हैं। इस तरह से प्रश्न को लिख लेने के बाद अब हमको क्या करना है, एक एक करके गुणा करना है। तो पहले हम इस ए का गुणा इस पूरे में करेंगे। तो इस प्रकार से लिख लेंगे ए गुणे और इस पूरे पद में गुणा करना है तो इसको लिख लेंगे ए की घात दो धन तीन ए धन पाँच। अब इसके बाद धन सात का गुणा हमको इस पूरे में करना है तो इस प्रकार से लिख लेंगे धन सात गुणे इस पूरे पद को लिख लेंगे ए की घात दो धन तीन ए धन पाँच। तो इस प्रकार से गुणा में लिखने के बाद आप चलिए गुणा कर लेते हैं। ए का गुणा ए की घात दो में करेंगे तो इस प्रकार से लिख लेंगे ए गुणे ए की घात दो, फिर धन इस ए का गुणा तीन ए में करेंगे तो ए गुणे तीन ए, फिर धन इस ए का गुणा पाँच में करेंगे तो हो जाएगा ए गुणे पाँच, फिर धन अब सात का गुणा ए की घात दो में करेंगे तो सात गुणे ए की घात दो, फिर धन सात का गुणा तीन ए में करेंगे तो हो जाएगा सात गुणे तीन ए, फिर धन अब इस सात का गुणा पाँच में करेंगे तो सात गुणे पाँच। तो इस प्रकार से हम पहले गुणे के रूप में लिख लेंगे। अब गुणा में लिखने के बाद अब चलिए गुणा करते हैं। ए का गुणा ए की घात दो में करोगे तो घात दो और घात एक जुड़ के हो जाएगी ए की घात तीन, फिर धन तीन ए का गुणा ए में करेंगे तो ये तीन हो गया। ए का गुणा आप ए में करेंगे तो एक घात और एक घात जुड़ के हो जाएगी ए की घात दो, फिर धन पाँच का गुणा ए में करेंगे तो हो जाएगा पाँच ए, धन सात का गुणा ए की घात दो में करेंगे तो हो जाएगा सात ए की घात दो, फिर इसके बाद धन सात का गुणा तीन में करेंगे तो सात त्रिक इक्कीस ए, धन पाँच सत्ते पैंतीस। तो इस प्रकार से हमको ये प्राप्त हो गया। अब आप इसको क्या करना है, आपको समान पदों को जोड़ घटा देना है और बड़ी घात वाले पदों को पहले लिख लेना है। तो देखिए ये हो गया ए की घात तीन। अब घात दो वाला पद एक ठो ये है और एक ठो ये है, तो ये सात ठो ए की घात दो और ये तीन ठो ए की घात दो जुड़ के हो जाएगा सात और तीन दस, तो ये हो जाएगा दस ए की घात दो।
फिर यहाँ पर देखिए ये इक्कीस ठो ए है और ये पाँच ठो ए है, इक्कीस ए और पाँच ए जुड़ के कितना हो जाएगा छब्बीस ए। फिर इसके बाद बिना ए वाले पद कौन सा है हमारे पास, धन पैंतीस है, तो अब इसको लिख लेंगे धन में पैंतीस। इस प्रकार से हमको उत्तर प्राप्त हो गया। आशा करते हैं कि आज के वीडियो में देखे गए सभी प्रश्नों के हल आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। इसी तरह हमारी वीडियो आपको समय पर प्राप्त हो सके इसके लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे आपको समय पर नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।